मधुबन के बाबा मधुबन के बाबा मुरलीवाने आपका क्या कहना आपका क्या कहना ओम शान्ती आज 20 अगस 2022 के साकार मधुर महावा के है आज मीठे मीठे बाप दाद बोले मीठे बच्चे इस रूहानी पढ़ाई को कभी मिस नहीं करना इस पढ़ाई से ही तुम्हें विश्व की बादशाही मिलेगी बाबा ने आज प्रषन पूछा कि कौन सा निश्चे पका हो तो पढ़ाई कभी भी मिस ना करे और उत्तर में बाबा कहते, अगर निश्चे हो कि हमें स्वयम भगवान टीचर रूप में पढ़ा रहे हैं, इस पढ़ाई से ही हमें विश्व की बादशाही का वर्सा मिलेगा, और उंट स्टेटस भी मिलेगा, बाप हमें साथ भी ले जाएंगे, तो पढ़ाई कभी मिस न क ओम शांती मीठे मीठे बच्चे पास्ट के सत्संग और अभी के सत्संग के अनुभवी है पास्ट यानी इस सत्संग में आने के पहले बुध्धी में क्या रहता था और अब बुध्धी में क्या रहता है यह रात दिन का फर्क देखने में आता होगा उस सत्संगों में तो सिर्फ सुनते ही रहते हैं कोई आश दिल में नहीं रहती बस सत्संग में जाकर दो वचन शास्त्रों का सुनना होता है और यहां तुम बच्चे बैठे हो बुध्धी में हैं कि हम आत्माएं बाप दादा के सामने बैठी हैं और उनसे हम स्वर्ग का वर्षा लेने के लिए ज्यान और योग सीख रहे हैं जैसे स्कूल में स्टूडेंट्स समझते हैं कि हम बैरिस्टर वर इंजिनियर बनेंगे कोई न कोई इम्तिहान पास कर यह पद पाएंगे यह ख्याल आत्मा को आते हैं अभी हम पढ़कर फलाना बनेंगे ससंग में कोई एम नहीं रहती कि क्या प्राक्ति होगी आगे कोई को आश होगी भी तो वै अल्पकाल के लिए साधू संतों से मांगेंगे कि कृपा करो आशिरवाद करो यह भक्तिवा ससंगादी करते यहां तक आकर पहुँचे है अभी हम बाप के सामने बैठे हैं एक ही आश है क्या कि आत्मा को बाप से वर्सा लेने की उन ससंगों में वर्सा लेने की बात नहीं रहती स्कूल अथ्वा कॉलेज में भी वर्सा पाने की बात नहीं रहती वह तो टीचर है पढ़ाने वाला वर्से की आश इस समय तुम बच्चे लगा कर बैठे हो बरोबर बाप परमधाम से आया हुआ है हमको फिर से सदा सुख का स्वराज देने यह बच्चों की भुधी में जरूर रहेगा न फिर भी समझते हैं कि बाप के समुख जाने से ज्ञान के अच्छे बान लगेंगे क्योंकि वह सर्वशक्तिवान है बच्चे भी ज्ञान पान मारने सीखते हैं परन्तु नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार यहां ही डारेक्ट सुनते हैं समझते हैं बाबा समझा रहे हैं और कोई सत्संग्व कॉलेज में ऐसे नहीं समझेंगे हम बेहद के बाप से वर्षा ले रहे हैं हम इस स्ष्ष्ची चक्र को जान गए हैं उन सत्संगों में तो जन्म जन्मांतर जाते ही रहते हैं, यहां है एक ही बार की बाद, भक्ती मार्ग में जो कुछ करते वैं अब पूरा होता है, उनमें कोई सार नहीं है, तो भी अलपकाल के लिए मनुष्य कितना माथा मारते हैं, तुम बच्चों की बुध्धी में रहता है कि हमको बाबा पढ़ा रहे हैं, बाबा ही बुध्धी में याद आएगा और अपनी गवाई हुई राजधानी याद आएगी, अभी हम जितना पुरुशार्थ करेंगे, बाबा को याद करेंगे, और ग्यान की धरना में रहेंगे, औरों को भी ग्यान की धरना कराएंग उतना उम्च पद पाएंगे यह तो हर एक की बुद्धी में है ना बाप इस प्रजापिता ब्रह्माद्वारा समझा रहे हैं इनको दादा ही कहेंगे शिप बाबा इनमें प्रवेश होकर हमको पढ़ा रहे हैं तुम जानते हो पहले ये बातें हमारी बुद्धी में नहीं थ हम भी बहुत ससंगादी करते थे परंतु यह ख्याल में भी नहीं था कि परंपिता पर्मात्मा ब्रह्मा द्वारा आकर कब पढ़ाते हैं। अभी बाप को और समय को जान गए हैं। नई दुनिया स्वर्ग का स्वराज फिर से याद आता है। अंदर में खुशी रहती है। बेहत का बाप जिसको भगवान कहते हैं वह हमको पढ़ा रहे हैं। बाबा पतित पावन तो है ही। फिर टीचर के रूप में बैठ हमको पढ आते हैं। इस दुनिया में कोई भी इस ख्यालात में नहीं बैठे होंगे सिवाए तुम बच्चों के। तुम बेहत बाप की याद में बैठे हो। अंदर में समझ है कि हम आतमाई 84 जन्मों का पाठ पूरा कर वापिस जाती हैं। फिर स्वर्ग में जाने के लिए बाप हम को राजयो की शिक्षा दे रहे हैं। बच्चे जानते हैं यह राजयो की शिक्षा दे स्वर्ग का महराजा महरानी बनाने वाला बाप के सिवाए और कोई हो नहीं सकता। इंपॉसिबल है। बाबा एक ही बार आकर पढ़ाते हैं स्वर्ग का मालिक बनाने के लिए। अबजेक्ट की ताकत से ही पढ़ते हैं अभी तुम मीठे मीठे बच्चों की बुद्धी में है कि हम कहां बैठे हैं बच्चों के ख्यालात तो कहां न कहां चलते ही रहते हैं पढ़ाई के समय पढ़ने के और खेलने के समय खेलने के तुम जानते हो हम बेहद बाब के समुख बैठे हैं आगे नहीं जानते थे कोई भी मनुष्य मात्र नहीं जानते हैं कि भगवान आकर राज योग सिखलाते हैं अब ये तुम बच्चों ने समझा है जन्म जन्वांतर हम भक्ति करते आए हैं यह ज्यान बाप के सिवाई कोई दे न सके जब तक बाप ना आए स्वर्ग का रचाईता है फिर हम स्वर्ग में क्यों नहीं है नर्क में दुखी क्यों है हे भगवान हे पतितपावन कहते हैं परन्तु यह बुद्धी में नहीं आता कि हम दुखी क्यों है बाप बच्चों को दुख देते हैं क्या बाप सृष्टी रचते हैं बच्चों के लिए यह तो हो ही नहीं सकता अब ही तुम बच्चे श्रीमत पर चलने वाले हो भल कहां भी दफ्तर व धंदे आदी में बैठे हो परंतु बुद्धी में तो यह है ना कि हमको पढ़ाने वाला भगवान बाप है हमको रोज सवेरे क्लास में जाना होता है क्लास में जाने वाल जिसको तुम ही जानते हो पेहत का बाप जो नई दुनिया रचने वाला है वह बैठ नई दुनिया के लिए हमारा जीवन हीरे जैसा बनाते हैं जब से माया का प्रवेश हुआ है हम कोड़ी जैसा बनते आए हैं कलाई काम होती गई हैं माया ऐसे खाती आई है जो हमको कुछ भी पता ही नहीं पड़ा अभी बाप ने आकर बच्चों को जगाया है अग्यान नीद से वह नीद नहीं अग्यान नीद में सोई पड़े थे ग्यान तो ग्यान सागर ही देते हैं और कोई दे नहीं सकते एक ही हमारा beloved most बाप ग्यान का सागर पतित पावन दे सकते हैं अब बच्चे जान गए हैं इस युक्ति से बाप हमको पावन बना रहे हैं पुकारते भी हैं कि हे पतित पावन बाबा आओ परंतु समझते नहीं हैं कि कैसे आकर पावन बनाएंगे सिर्फ पतित पावन कहते रहने से तो पावन नहीं बन जाएंगे तुम चानते हो कि इस समय सब पतित भ्रष्टाचारी है जो भ्रष्टाचार से पैदा होते हैं वे करतब्य भी ऐसा करेंगे ये पेहद का बाप बैठ समझाते हैं तुम यहां सम्मुख बैठ कर सुनते हो तो तुम्हारी बुद्धी का योग बाप के साथ रहता है फिर कुछ संग तरफ जाते हैं बहुतों से मिलते करते हैं वातावरण सुनते हैं तो जो सम्मुख की अवस्था रहती है वह अवस्था बदल चाती है यहां तो समुख बैटे हैं स्वयम ग्यान का सागर परम पिता परमात्मा बैट ग्यान का बान मारते हैं इसलिए मधुवन की महमा है गाते भी है ना कि मधुवन में मुर्ली बाजे मुर्ली तो बहुत स्थानों पर बज़ती है परंतु यहां सम्मुख बैट कर समझाते हैं और बच्चों को सावधानी भी देते हैं कि बच्चे खबरदार रहना कोई उल्टा सुल्टा संग नहीं करना लोग तुमको उल्टी बाते सुना कर डराए इस पढ़ाई से ही छोड़ा देंगे संग तारे और कुसंग बोरे यहां है सत्य बाप का संग तुम परतिग्या भी करते हो कि हम एक से ही सुनेंगे एक का ही फर्मान मानेंगे तुम सबका बाप, टीचर, सत्गुरु वो एक ही है वहाँ तुमे गुरु लोग सिर्फ शास्त्र ही सुनाते रहते नई बात कोई नहीं ना बाप का परिचे ही दे सकते न ज्यान की बाते ही जानते सब नेती-नेती कहते आए हम रचता और रचना को नहीं जानते जब बाप आते हैं तब ही समझाते हैं उन कल्यूगी गुरुओं में भी नंबरवार है कोई के तो लौखाँ फॉलोवर्स हैं और तुम समझते हो कि हमारा सत्गुरु तो एक ही है मरने आदी की तो बात ही नहीं यह शरीर तो शिब बाबा का है ही नहीं वह तो अशरीरी अमर है हमारी आतमा को भी अमर कथा सुनाए अमर बना रहे हैं अमरपुरी में ले जाते हैं फिर सुख धाम में भेज देते हैं निरवान धाम है ही अमरपुरी अभी तुम्हारी बुद्धी में रहता है कि हमातमाएं शरीर छोड़ कर जाएंगी बाप के पास और फिर जिसने जितना पुरुशार्थ किया होगा उस अनुसार पद पाएंगे क्लास ट्रांसफर होता है हमारी पढ़ाई का पद इस मृतिलोक में नहीं मिलता है यह मृतिलोक फिर अमर लोक बन जाएगा अब तुमको स्मृति आई है कि हमने सत्युत्यता में 21 जन्म राजे किया और फिर द्वापर कल्युग में आए अब यह है हमारा अंतिम जन्म फिर हम वापिस जाएंगे वाया मुक्तिधाम होकर फिर सुखधाम में आएंगे बाप बच्चों को कितना रिफ्रेश करते हैं आत्मा समझती है कि हम 84 के चक्र में आते हैं पर मात्मा कहते हैं कि मैं इस चक्र में नहीं आता हूँ मुझे में इस तुम जानते हो कि पतित पावन बेहद का बाप है तो वह बेहद को ही पावन बनाने वाला होगा ना कोई मनुश्य बेहद का बाप हो न सके वह बेहद का बाप एक ही है तुम जानते हो कि हम आतमाएं वहां की रहने वाली है और वहां से फिर शरीर में आते हैं पहले पहले कोन आया पार्ट बजाने ये तुम समझते हो हम आतमाए निराकारी दुनिया से आई हैं पार्ट बजाने इस समय तुम बच्चों को नॉलेज मिली है कि कैसे नंबरवार हर एक धरम वाले अपने पार्ट अनुसार आते हैं इसको अविनाशी ड्रामा कहा जाता है ये किसी की बुद्धी में नहीं है हम बेहत ड्रामा के अक्टर हैं ना बेहत की हिस्ट्री जोग्रफी को ना अपने जन्मों को ही जानते हैं बाबा तुमको कितना रिफ्रेश करते हैं पुरुशार थलुसार कोई तो बड़ी खुशी में रहते हैं बाबा हमको सत्य ग्यान सुना रहे हैं और कोई मनुष्य मात्रे ये ग्यान दे नहीं सकते इसलिए इसको अग्यान अंधेरा कहा जाता है अभी तुम जानते हो कि हम अग्यान अंधेरे में कैसे आए और फिर ग्यान सोजरे में कैसे जाना है यह भी नंबरवार समझ सकते है घोर अंध्यारा और घोर घोर सोजरा किसको कहा जाता है यह अक्षर बेहद से लगता है आधा कल्प रात और आधा कल्प दिन वह समझो सांज और सवेरा यह बेहद की बात है बाबा आकर सभी शास्त्रों का सार समझाते हैं यह जो दान पुन्ने करते हैं शास्त्र पढ़ते हैं उससे तो अलपकल का सुख मिलता है बाप कहते हैं मैं इन से नहीं मिलता हूँ जो मैं विश्व का मालिक उन्हों को बनाऊ यह भी समझते हो कि सब विश्व के मालिक बन नहीं सकते मालिक वैब बनते हैं जिनों को बाप पढ़ाते हैं वही राज्योग सीख रहे हैं सारी दुनिया तो राज्योग नहीं सीखती है कोटों में कोई ही पढ़ते हैं कई तो 5-6 वर्ष, 10 वर्ष रायोग सीखते फिर भी पढ़ाई छोड़ देते हैं बाप कहते हैं माया बहुत प्रबल है बिल्कुल ही बेज समझ बना देती है फारकती दे देते हैं कहावत है ना कि अश्यर्वत बाप का बननती, कथनती, फिर फारकती, देवनती बाप कहते हैं उनका भी दोश नहीं है यह माया तुफान में ले आती है ऐसी सजनियां जिनको श्रिंगार कर स्वर्ग की महरानी बनाते हैं वे भी छोड़ देती है फिर भी बाप कहते हैं कि जिनसे सगाई की उनको याद करना है याद कोई फट से ठहरेगी नहीं आधा कल्प नाम रूप में फस्ते आये हो अब अपने को आतमा समझ बाप को याद करो बड़ा मुश्किल है सत्यूग में तुम आत्म अभिवानी बनते हो परन्तु परमात्मा को नहीं जानते हो परमात्मा को सिर्फ एक ही बार जानना होता है यहां तुम देह अभिवानी आधा कल्प बन जाते हो यह भी नहीं समझते हो आतमाओं को यह शरीद छोड़ दूसरा शरीद ले पार्ट बजाना है फिर रोने की धरकार नहीं जब बाप द्वारा सुक धाम का वर्षा मिल रहा है तो क्यों न पूरा अटेंशन दें अच्छा मीठे मीठे सिकीलदे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चो को नमस्ते हम रोहानी बच्चो की रोहानी बाप दादा जी को दिलवा जान सिक्वा फ्रेम से नमस्ते ओम शान्ती प्यारे बाबा मीठे बाबा मेरे बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा धारणा के लिए मुख्य सार है पहला पॉइंट एक बाप के ही फर्मान पर चलना है बाप से ही सुनना है मनुष्यों की उल्टी बाते सुन उनके प्रभाव में नहीं आना है उल्टा संग नहीं करना है सेकिंड पॉइंट है पढ़ाई और पढ़ाने वाले को सदा याद रखना है सवेले सवेले क्लास में जरूर आना है बाबा ने वर्दान दिया साधनों को सहारा बनाने के बजाए निमित मात्र कारे में लगाने वाले सदा साक्षी द्रिष्टा भावर कई बच्चे चलते चलते बीज को छोड़ टाल तालियों में अकरशित हो जाते हैं कोई आत्मा को अधार बना लेते और कोई साधनों को क्योंकि बीज का रूप रंग शोभनिक नहीं होता और टाल तालियों का रंग बड़ा शोभनिक होता है माया बुद्धी को ऐसा परिवर्तन कर देती है जो छूठा सहारा ही सच्चा अनुभव होता है इसलिए अब साकार स्वरूप में बाप के साथ का और साक्षी द्रिष्टा सिती का अनुभव बढ़ाओ साथनों को सहारा नहीं बनाओ उन्हीं निमित मातर कारे में लगाओ स्लोगन है रुहानी शान में रहो तो अभिमान की फीलिंग नहीं आएगी और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी जरूर देखे प्सक्तुर्ण के लगपए हुआ है